असलाम वालीकूम अज़्ट विलॉग पर शुरू तो भई आपको एक बार फिर से एक नए विलॉग में खुश्चाम दीद तो आज हम जा रहे हैं और लोहर घूमने के लिए तो मेरे साथ अवैस बड़ो भी खान भी जा रहे हैं तो बड़ो खान आप रैडी हो घूमने के दी कैमरा चूचा भी है हमारे साथ समयम एकमौन और उमर भी है जो पर समान लेने के होगा हूआ तो फिर यहाँ से निकलते हैं और आपको सिद्धा बड़ और चलकर मिलते हैं और हम जा रहे हैं और इंट्रेंट पर और यह मि're ट्रेम्ति और ओर गरा Center का पिह वहां जलते हैं और आपको साथ साब दिखाते चलेंगे कि अच्छा जी हम ऊरवज लाइन स्टेशन को पहुँअ हम अली टाउन स्टेशन से ब gratis help ना अगर रेलवे स्टेशन जाकर अच्छा जी हम ने ठोक्ल लै और आम चलें अच्छा जी हम अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच चुकी हैं रेलवे स्टेशन तो यहां से बाइर चलते हैं और देखते हैं क्या पुरो गिराम बनते हैं अच्छा जी यह रेलवे स्टेशन के नीचे आप लुडांजा बाजार देख सकते हैं हम इसको भी देखेंगे अब बहुत राश्ट लगा हुआ है लुडांजा बाजार में भी अवाम भरपूर शॉपेकर यह तो तमाम ब्रैंड्स की चीज़े ही पर मिलती है बड़े अच्छा जी तो हम नीचे आप चुछते हैं और आप राश्ट देखें कि तरह लगा हुआ है लोगे अपर आप पर आप आप ठीजा ने ले लिए वहां पैली शॉपेक डाल तूर से मिलाजी हमने पहली शॉपेक कर लिये है अंस हमने गिलासेज ले लिया तो बीछे आपने क्लिप देख लिया होगा दो अबड़ खान हम सबने गिलासेज ले ले पहली शॉपेंग हो गई हमारी आप तो आगे क्या लेड़ है आप आगे हम देखते हैं कुछ हमारी ताइब का क्या मिलेगा हमें गिलासेज अच्छी मिल गई हैं अच्छा जी हमने लुटांसा बजार देखते हैं और आप हम जा रहे हैं तेलीगेर तो हम जाएंगे रखशे बयां तो यहां से रखशा बकरते हैं अफ देलीगेर पहंचता हैं मिलेगेट देलीगेट अच्छी एल्यृ तो आप हम हरा हम करां करें तो रखबर में नो फसरह थाएं आप हुआ अच्छा जी हम रेल्वे स्टेशन से निकले थे और अब भी डैली गेट पहुंच रहा हूं तो आगे चलते हैं और आपको बिल्खाऊंगा और यहाँ पे भी काफी राश्ट है अच्छा जी फाइनली हम डैली गोर्ट पहुंच चके हैं यह यहाँ पे शायद किसी तिसकी श हम जा रहे हैं दिले गेट के अंदर तो अंदर जल कर देखते हैं कि अंदर क्या शुक्र मिला है तो यह कोई सबील वाली गलिया है तो इसमें चलते हैं आप क्या शिर्फ बोफिर है अगया है कि इस दिए अगया है या थिये थी यह थी सभी औड बाड़ी लगए वयाले तो यहाым पर 10 ने फिक्चर के लिह है जो आपको हमारे स्टाग्राइं पर मलें लेंगी तो अभी ま은 फालो ने गया तो यह अपर हमारा दो तो इंस्ताग्राम के आईडी मिल जाएगी आपको आप हमें इंस्टा पर फालो कर लीजिए तो वहां आपको पिक्टर्ज देखने को मिल जाएंगी तो अब भी हम एक और गली में जा रहे हैं इस गली का नाम है गली सोट जान सिंग तो इसमें चलते हैं और खान बता रहे है कि एक उस्मान की बैठक मशूर है वो भी इसी में ऐसे हैं वो सामने है वो रहे हैं तो भी यह है उस्मान की बैठक आपने अक्सर सोचल मीडिया पर देखी भी होगी कई मरतबा अच्छा जी तो हम रहे हैं अच्छा जी तो हमने गली सर्जान सिंग भी देख ली और बाहर निकल रहे हैं और डैली गेर से आगे जैसे ही क्राज करें तो आगे सारा बजार शुरू होगी और उसी बजार बजार में ही ये गलिया हैं तो आगे चलते हैं देखते हैं क्या शुबल में तो वही गली सम्मीर वाली भी हमने दे तो आपको भी देखते हैं तो आपको भी दिखाते है तो आपको भी दिखाते हैं इसके सामने मस्जद वजीर खान है तो यह भी मस्जद वजीर खान बहर बहर से देखनें आप अंदर चल रहे हैं तो अंदर चलते हैं और अंदर से भी आपको दिखाते हैं कर दो कर दो कर दो ही आम तो भी चलते हैं अभी मस्जिद के अंदर भी हम मस्जिद वजीर खान के अंदर आगेए हैं यह जिगा आपने आपको पहले बार से दिकाई थी और यह अंदर से कुछ ऐसे हैं और शुतरख़ पर रही मस्जद तो यह ममझे वजीर खान मिल्कु लिसाइन के बीच के पजू की जगाव बनी हुई है तो आगे चलके अंदर से भी देखते हैं मस्जिद मस्जद वजीर खान को हम ने अंदर से भी देख लिया है तो अब ही चलते हैं वहर कुछ खाते बीते हैं और उसके बाद देखते हैं क्या प्रोग्राम करता है हुआ है कि अगी हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हम ने फूर्चाट खा ली हैं अभ हम खा रहे हैं गोल गप्पित गुड़ गप्र पड़े सफ़ाइसी नहीं है पड़े सफ़ाइस है अच्छा सभी असल वोह प्रश्ट पहुत अज़ा है अज़ा कैसे है अज़े खटे मीठे नम्गीन लारी ऎडे- लारी एडे लारी एडे लारी एडे आडे- अच्छा जी गोम पिर खा भा पी के हम वापस सटैशन पर पॉंच चुके हैं तो यहां लोगिंता हम वापस गहर की दुछ जो झाब यहां? तो जी हम वापस ही का सफर उक्तियार कर रहे हैं ओके हांजी अब वापिस जाके हम आपसे मिलते हैं इस विलोग की एंडिंग रह गई थी तो हम गुम्फिर के वापस आ गए थे तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये विलोग भी बहुत पसंदाया होगा अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेजिएगा तो ये विलोग भी कर सतम करते हैं इंशाला जल्द एक नए विलोग के साथ मुलाकात होगी तब तक दौाओं में याद रखिएगा अला हाफिज